राहूल गांदी की सदस्यता को रद किये जाने को लेकर कॉंग्रेसियों ने शुकरवार को मशाल रैली निकाली जिसमें केंद्र में भाजपा सरकार का जबरदस्त विरोध किया इस आयोजन में सैकड़ों की संख्या में कॉंग्रेसी पदादिकारी एवं सदस्य स्वामिल और अपना विरोध मशाल रेली के माध्यम से जताया। रेली के बारे में जानकारी देते हुए दूर की विधायक एवं जीला कॉंग्रेस प्रवक्ता शुशिल भारदवाज ने मीडिया को कुछ इस तरह से बताया। लोगों के बीच में ये संदेश पहुशाने कोशिश कर रही है कि अगर उनसे कोई लड़ने कोशिश करेगा तो उसको नेस्ता नाभूस करें। अगर उसको ये जानना चाहिए कि कॉंग्रेस सदेव ऐसे लोगों से लड़ते आई है और हमारा कही न कहीं ये स्तिती रही है कि हमने हमेशा आजाते की लड़ाई लड़ी है। आज भी हम इन चोरों से लड़ेंगे और हम राहूल गांदी के साथ में और हर घर राहूल गांदी का घर है। उस समय उनके सदस्रता को केंद्र की भारती जनता पार्टी ने समाफ्त किया पूरा देश आज भाजबा के खिलाप है। की फर्सना हो रही है। और हमारी था instruments की लगे सब्सक्राइब मुझें? तो ही वी कारतले में हेसे इतना वर्माट का ता इन confirm और हिंदूस्तान की द्यास नहींड नुप आठानी को लेकर लगातार जो कह रहा है वो बिल्कुस सच्च है उसके दस्तावेश को उन्हों ने पस्कित किया है उसके बाद भी मुजी सरकार chapak on की जो गोटाले की बात वह उनों नी कही है वो बिल्कुस सच्च है उस सच्चाई के सामना करने से भारती जंता पार्टी की सरकाट डरी हुगे हमारा ये आंदोला निरंतर जारी रहेगा और हम न्याय करें नहाई लगते रहेंगे